Hello everyone, welcome back you once again on my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं उदारवादी युग या उदारवादी चरण के बारे में। इस टॉपिक से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे उन सभी को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहले आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित कुछ वीडियोस मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज की वीडियो का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। उदारवादी युग, देखिए अब इसके क्वेश्चन आंसर्स को करने से पहले इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं कि उदारवादी युग होता क्या है। देखिए, जो भारतीय rastriya andolan हुए हैं उनको दो तीन भागों में बांटा गया है। पहला है उदारवादी युग, जिसमें नरमपंथी विचारधारा के लोग आते हैं। दूसरा है उग्रवादी चरण, जिसमें गरमपंथी विचारधारा के लोग आते हैं। और तीसरा है गांधीवादी युग। अब देखिए, जो उदारवादी युग है इसका समय माना जाता है 1885 से 1905 का जो समय है वो उदारवादी युग के रूप में जाना जाता है। और 1905 से 1919 का जो समय है वो उग्रवादी चरण के रूप में जाना जाता है। और 1919 से 1947 का जो समय है वो गांधीवादी युग के रूप में जाना जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम उदारवादी युग के बारे में पढ़ेंगे, जिसका समय माना जाता है 1885 से 1905 का समय। अब देखिए, इस युग में जो आंदोलन का नेतृत्व था वो उदारवादी नेताओं के हाथों में था, इसीलिए इसे उदारवादी युग कहा जाता है। ये जो नेता थे ये उदारवादी नीतियों तथा अहिंसक विरोध प्रदर्शनों में विश्वास रखते थे। ये अपने आंदोलनकारी कार्यों में संवैधानिक तरीकों को अपनाते थे और हिंसा में विश्वास नहीं रखते थे। उदारवादी चरण के लोगों को ब्रिटिश संसद पर पूर्ण विश्वास था, क्योंकि उदारवादी चरण के जो जितने भी नेता थे वो अधिकतर ब्रिटेन से पढ़कर आए थे और उन्हें ब्रिटिश संसद पर पूर्ण विश्वास था। उनकी शिकायतें जो थी वो केवल भारत में वायसराय और उनकी काउंसलिंग के ब्रिटिश कानून के खिलाफ थी। नरमपंथी विचारधारा की जो दो पद्धतियां थी, उन्होंने दो पद्धतियों को अपनाया था। कौन-कौन सी? जिसमें पहला था भारतीय राष्ट्रीय को जगाना, यानी कि आम जनता में भारतीय जो राष्ट्रीय भावना थी उसको जगाना और उन्हें राजनीतिक सवालों पर एकत्रित करना। दूसरी कौन सी पद्धति उन्होंने अपनाई? दूसरी थी ब्रिटिश सरकार को उनकी मांग की तर्ज पर सुधार लाने के लिए राजी करना। ये जो दो पद्धतियां थी ये नरमपंथी विचारधारा के लोगों ने अपनाई थी। और उदारवादी जो हैं इनकी जो विधि थी वो थ्री पी के रूप में उसको जाना जाता था, यानी कि प्रे, पिटीशन और प्रोटेस्ट। प्रे का मतलब होता है प्रार्थना, पिटीशन का मतलब याचिका और प्रोटेस्ट का मतलब विरोध। यानी कि ये प्रार्थना, याचिका और विरोध करके ब्रिटिश सरकार को अपनी मांगों को मनाने में विश्वास रखते थे।
अब देखिए, जो नरमपंथी थे यानी कि नरमपंथी विचारधारा के जो लोग थे, ये अंग्रेजों द्वारा किए जाने वाले प्रशासन में ही सुधार चाहते थे, यानी कि वे उनके प्रशासन से खुश थे, उसी में सुधार लाना चाहते थे नरमपंथी विचारधारा के लोग। किंतु जो गरमपंथी विचारधारा के लोग थे वो स्वराज चाहते थे। स्वराज का मतलब होता है अपने द्वारा किया जाने वाला शासन। तो गरमपंथी स्वराज चाहते थे और नरमपंथी जो है वो प्रार्थना, याचना और अपील के द्वारा ब्रिटिश शासन से रियायत प्राप्त करना चाहते थे। जबकि गरमपंथी उग्र आंदोलन, बहिष्कार, स्वदेशी व राष्ट्रीय शिक्षा के द्वारा स्वशासन प्राप्त करना चाहते थे। अब देखिए इसके नेता देख लेते हैं कौन कौन से इसके नेता हुए हैं। तो उदारवादी जो यानी कि नरमपंथी विचारधारा के लोग यानी उदारवादी युग के जो लोग थे उसमें कौन कौन से नेता आते हैं। पहला है दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, गोपाल कृष्ण गोखले, आनंद मोहन बसु, दिनशा वाचा, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रमेश चंद्र दत्त, डॉक्टर रास बिहारी बोस और मनमोहन घोष। ये जो मुख्य नेता हैं ये हैं उदारवादी युग के। और गरमपंथी यानी कि गरमपंथी विचारधारा के लोग कौन कौन से थे? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल। इन तीनों को बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और विपिन चंद्र पाल को जाना जाता है लाल बाल पाल के नाम से। यानी कि लाल बाल पाल के नाम से किस किस को जाना जाता है? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और विपिन चंद्र पाल को। और गरमपंथी विचारधारा में एक और नेता इंपॉर्टेंट हैं, उनको और याद रखिएगा, अरविंद घोष। बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। अगर आप गरमपंथी विचारधारा के लोगों को यानी कि नेताओं को याद रखेंगे तो जो बचते हैं वो किस में आ जाते हैं? नरमपंथी विचारधारा के नेताओं में आ जाते हैं। तो याद रखेंगे। अब इसके क्वेश्चन आंसर्स को देख लेते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 1904 से लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया? एस एन बनर्जी, अरविंद घोष, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी। तो निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा नेता हुआ है जिसने 1904 से लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया? तो वो थे दादा भाई नौरोजी। तो आंसर हो जाएगा डी, दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन उग्र राष्ट्रवाद के उल्लेखनीय नेताओं में से नहीं था? उग्र राष्ट्रवाद के उल्लेखनीय नेताओं में से नहीं था। गोपाल कृष्ण गोखले, विपिन चंद्र पाल, लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय। तो मैंने अभी बताया कि ये जो तीनों नेता थे ये किस में आते हैं? ये आते हैं उग्रवादी चरण में। और ये जो गोपाल कृष्ण गोखले हैं ये उदारवादी यानी कि नरमपंथी विचारधारा के नेताओं में से एक थे। तो उग्रवादी रा, उग्र राष्ट्रवाद के उल्लेखनीय नेताओं में से कौन नहीं था? तो आंसर हो जाएगा A, Gopal Krishna Gokhale. Next question देख लेते हैं।
अधिकतर नरमपंथी नेता थे। ग्रामीण क्षेत्र से, शहरी क्षेत्र से, ग्रामीण तथा शहरी दोनों क्षेत्र से या पंजाब से। तो देखिए अधिकतर जो नरमपंथी विचारधारा के लोग थे यानी कि उदारवादी युग के जो लोग थे वो थे शहरी क्षेत्र से, यानी कि जो उदारवादी यानी कि नरमपंथी विचारधारा के जो लोग थे वो उच्च यानी कि शहरी वर्ग का प्रतिनिधित्व करते थे, जबकि जो गरमपंथी विचारधारा के लोग थे वो मध्यम और निम्न वर्ग के लोगों का प्रतिनिधित्व करते थे। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, शहरी क्षेत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धति थी असहयोग, राजा वामपंथी आंदोलन, अनुकूलन प्राविघटन या अविधेयक। तो कांग्रेस के नरम दल के यानी कि नरमपंथी विचारधारा के लोगों की जो आंदोलन की पद्धति थी वो कौन सी थी? राजा वामपंथीय आंदोलन, यानी कि इनके जो आंदोलन होते थे यानी कि विरोध या प्रोटेस्ट होते थे वो अहिंसात्मक होते थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? स्वदेशी आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो कौन सा ऐसा आंदोलन था जिसके कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ? तो वो था स्वदेशी आंदोलन। आंसर हो जाएगा ए, स्वदेशी आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक स्वदेशी के समर्थक थे? अरविंद घोष, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी या सुभाष चंद्र बोस। तो कौन से ऐसे नेता थे जो स्वदेशी के समर्थक थे? तो वो थे अरविंद घोष, जो कि नरमपंथ गरमपंथी विचारधारा के नेताओं में से एक थे। तो आंसर हो जाएगा ए, अरविंद घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन मध्यमार्गी नहीं था? गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर तिलक, ए ओ ह्यूम या मदन मोहन मालवीय। तो कौन मध्यमार्गी मध्यमार्गी नहीं था? मध्यमार्गी का मतलब होता है जिसने ना तो नरमपंथी विचारधारा को अपनाया ना ही गरमपंथी विचारधारा को, उसने मध्य मार्ग को अपनाया। तो देखिए कौन नहीं था मध्यमार्गी? तो बाल गंगाधर तिलक जो है ये मध्यमार्गी नहीं थे, इन्होंने गरमपंथी विचारधारा को अपनाया था। तो आंसर हो जाएगा बी, बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश किया था बीजी तिलक ने, एम जी रानाडे ने, विपिन चंद्रपाल ने या अरविंद घोष ने। तो महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश किया था बीजी तिलक ने। आंसर हो जाएगा ए, बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा? लॉर्ड कर्जन ने, विंसेंट स्मिथ ने, वैलेंटाइन सिरोल ने या हेनरी कॉटन ने। तो बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा था? तो ये कहा था वैलेंटाइन सिरोल ने। आंसर हो जाएगा सी, वैलेंटाइन सिरोल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
बाल गंगाधर तिलक को सजा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने कहा था कि संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? रविंद्रनाथ टैगोर ने, मैक्स मूलर ने, बिपिन चंद्रपाल ने या विलियम जोन्स ने? तो ऐसा किसने कहा था बाल गंगाधर तिलक को कि संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? तो ये कहा था मैक्स मूलर ने। आंसर हो जाएगा बी, मैक्स मूलर। देखिए जो ये कथन होते हैं इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखिएगा ये इस तरीके के क्वेश्चन कथन दे करके पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में कि ये किसने कहा है, तो याद रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा बी, मैक्स मूलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया? लाला हरदयाल ने, बाल गंगाधर तिलक ने, सुभाष चंद्र बोस ने या सरदार भगत सिंह ने? तो किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? तो ये लगाया था बाला, बाल गंगाधर तिलक ने। आंसर हो जाएगा बी, बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? खेड़ा सत्याग्रह में, बारदोली सत्याग्रह में, नमक सत्याग्रह में या व्यक्तिगत सत्याग्रह में? तो महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? तो ये दी थी बारदोली सत्याग्रह में। आंसर हो जाएगा बी, बारदोली सत्याग्रह में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उग्र राष्ट्रवादी नेता नहीं था? बिपिन चंद्रपाल, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय या गोपाल कृष्ण गोखले। तो ये देखिए ये तीनों हमने किस में पढ़े हैं? ये पढ़े हैं हमने गरमपंथी विचारधारा के लोगों में, यानी कि उग्र राष्ट्रवादी नेता में। और ये गोपाल कृष्ण गोखले जो हैं ये नरमपंथी विचारधारा के लोग थे, यानी कि उदारवादी युग के नेता थे। तो आंसर हो जाएगा डी, गोपाल कृष्ण गोखले। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादियों में से उदारवादियों से नहीं जुड़ा था? फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या लाला लाजपत राय। तो कौन ऐसा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादियों से नहीं जुड़ा था, कौन सा ऐसा नेता था? तो लाला लाजपत राय जो हैं ये उदारवादी नेताओं से नहीं जुड़े थे, ये उग्र राष्ट्रवादी नेता थे। तो आंसर हो जाएगा D, Lala Lajpat Rai. Next question देख लेते हैं। भारतीय मुसलमान सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित नहीं हुए, इसका कारण क्या था? उन पर सर सैयद अहमद खां का प्रभाव, उग्रवादी नेताओं का मुस्लिम विरोधी दृष्टिकोण, या मुस्लिम आकांक्षाओं के प्रति उदासीनता का भाव, या उग्रवादियों की हिंदू अतीत का राग अलापने की नीति। तो भारतीय जो मुसलमान थे वो सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित नहीं हुए, इसका कारण था उग्रवादियों की हिंदू अतीत का राग अलापने की नीति। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? शौकत अली, मोहम्मद अली, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, एम ए अंसारी। तो महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो वो था शौकत अली। आंसर हो जाएगा ए, शौकत अली। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा महात्मा गांधी के साथ कौन से मुसलमान थे जिसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी, तो वो थे शौकत अली। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किस एक को लाला लाजपत राय ने अपना राजनीतिक गुरु माना था? गैरीबाल्डी को, विवेकानंद को, दादा भाई नौरोजी को या मैजिनी को? तो निम्न में से किस एक को लाला लाजपत राय ने अपना राजनीतिक गुरु माना था? तो वो था मैजिनी को। लाला लाजपत राय ने मैजिनी को अपना गुरु माना था, तो आंसर हो जाएगा डी, मैजिनी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के प्रारंभिक दौर में उग्रवादी विचारधारा को निम्नलिखित में से कौन सा एक निरूपित करता है? यानी कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के जो प्रारंभिक दौर था उसमें उग्रवादी विचारधारा को निम्नलिखित में से कौन सा एक निरूपित करता है? पहला है, आयातित वस्तुओं पर देशज वस्तुओं को प्रश्रय देकर देशज वस्तुओं के उत्पादन को बढ़ावा देना, ये था। या संवैधानिक साधनों एवं याचिकाओं के स्थान पर आक्रामक साधनों से सुशासन प्राप्त करना, या देश को आवश्यकता अनुसार राष्ट्रीय शिक्षा प्रदान करना, या सैनिक विद्रोह ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध बलात् राज परिवर्तन संगठित करना। तो उग्रवादी विचारधारा जो है ये निरूपित करती है कि जो उग्रवादी विचारधारा के लोग थे वो संवैधानिक साधनों एवं याचिकाओं के स्थान पर वो याचिकाओं, प्रार्थना या फिर विरोध, अहिंसात्मक विरोध करने में विश्वास नहीं रखते थे। वो उग्र जो विरोध थे उनको करने में, यानी कि उग्र जो आंदोलन थे उनको करने में विश्वास रखते थे। तो संवैधानिक साधनों एवं याचिकाओं के स्थान पर आक्रामक साधनों से सुशासन प्राप्त करना चाहते थे उग्रवादी विचारधारा के लोग, यानी कि गर्मपंथी विचारधारा के लोग। तो आंसर हो जाएगा बी, संवैधानिक साधनों एवं याचिकाओं के स्थान पर आक्रामक साधनों से स्वशासन प्राप्त करना इनका उद्देश्य था। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी। सो फ्रेंड्स, ये हमारा उदारवादी युग या उदारवादी चरण का टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियो की अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.